अम्बाला शेहर का कालका चोंक आज उस समय दहल उठा जब यहाँ पर गोलियों की थर्ट तड़ाती हुई आवाज सुनाई दी जानकारों की मने तो यहाँ दो ग्रूपों की बिच गैंग वार हुई कालका चोंक पर बदमाशों ने चंडिगर नंबर की स्विफ्ट कार को रुकवाया और फिर फाइरिंग चुरू कर दी तकरीबन 20 से 25 राउंड फाइर किये गए फाइरिंग में कार्सवार दो लोगों की मौत हो गई जबकि दो लोगों की घायल होने की सूचना है बता पता चला है कि यह इस घटना को पांस से साथ मिनट में अंजाम दिया गया घटना के बाद मोके पर दैशत का महल रहा कुछ इस देर तक ट्राफिक रुका रहा पुलीस के पहुंचने के बाद ट्राफिक को सुचारू किया गया आशन का यह भी जताई जारी है कि यह गैंग वार भी हो सकती है पुलीस आभी मामले की परताल कर रही है मैं अभी तक हो जो होस्पिटल से अभी पूरी रिपोर्ट नही है और इसमें लावरेंस ग्रोफ और वो भूपी का नाम अभी तक आया है क्योंकि अभी तक जो मारने वाले हैं जो स्विप्ट गाड़ी में थे उनका क्लीर नहीं है वो लोग कौन थे अभी तक आप यह न कहो कि सक्क्यादार पर या उसक्यादार पर पुलिस अपने कारव ही कर रही है लेकिन अभी तक हम यह कंसके का मारने वाले कुण हैं अभी यह को अभी हो सकते हैं अभी हमारी टीमें लग को दे में है ज्यादा की बहुतार् का आपको बता है अब तोड़ी देर पहले यहां गोली चलिए आप सब को जैसे पता है अब आप 20 राउंड चले हैं बोलते हैं और दो आदमियों का देहानत हो गया दो आदमी जखमी है जो आस्पटेने पर थी है और अमबला पुलिस जो है इसमिसाभी मौके पे है और करवाई हमने कर रहे हैं जैसे कोई प्रोग्रेस होगा आपको बताएंगे वो अभी आ रहे हैं वेरिफाई कर रहे हैं और बंदा एक शायद आइडेटिफाई भी हो गया है जैसे आगे प्रोग्रेस होगा आपको बताएंगे अभी चेक कर रहे हैं अभी चेक कर रहे हैं